Pixel experience MIUI का क्या हुआ? भाई एक शायरी बनाते हैं, आप शुरू कीजिए। ठीक है भाई। अपनी मंजिल को पाने के लिए मैं धरती तक खोद दूंगा, अपनी मंजिल को पाने के लिए मैं धरती तक खोद दूंगा, और अगर मुझे ऐसा कोई रोम मिल जाए तो मैं MIUI को ओ भाई ओ अबे छोड़ दूंगा। गंदी सोच, हट। तो यार मेरा नाम है रोहित और आज की वीडियो में बात करेंगे Pixel Experience ROM की। तो कमेंट करके नीचे ज़रूर बताइएगा आपको Pixel Experience ROM या कोई कस्टम रोम पसंद है या नहीं। और यार वीडियो की स्टार्टिंग में मैंने जो किया वो एक छोटा सा जोक था, प्लीज़ जोक ही समझिएगा। तो सारी इंफॉर्मेशन दूंगा, पसंद आती है वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा। वीडियो के लाइक का टारगेट है 500 लाइक्स का, I hope आप पूरा कर देंगे। चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो यार पहले तो बात आती है सपोर्टेड डिवाइसेस की। तो यहाँ पर आप देखेंगे डिवाइसेस हैं, तो यहाँ पर अब आपका Xiaomi phone हो सकता है। तो Xiaomi के फ़ोन के बारे में ही बात करेंगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारे डिवाइसेस हैं, Mi 10T से Mi 11X, और यहाँ पर आप देखेंगे कुछ डिवाइसेस इंडिया में लॉन्च नहीं हुए हैं पर ग्लोबल के डिवाइसेस हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे हैं। तो यहाँ पर आप पोको F1 है, Poco X3, X3 Pro, Redmi 3S, 3X, Redmi 4X, Redmi 5। तो यहाँ पर आप देखें कुछ ओल्डर डिवाइसेस भी हैं, Redmi K20 Pro, K20, उसके बाद Redmi K30i, तो Poco X2, तो Redmi Note 10, 10 Pro, Pro Max, तो यहाँ पर Redmi Note 4, Redmi Note 5 Pro जो कि Redmi Note 5 global का है, Redmi Note 5 Plus जो कि इंडिया का है, Redmi Note 5, Redmi Note 7, 7 Pro, Redmi Note 8, 8 Pro। तो यह Redmi Note 9, 9 Pro, Pro Max के लिए भी Pixel Experience ROM होता है, पर वो Unofficial होता है, ऑफिशियली यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है, पर आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो पहले बात आती है गूगल ऐप्स की। तो यहाँ पर आपको सभी गूगल की ऐप्स देखने को मिलेंगी। फ़ोन डायलर भी गूगल का ही होगा और मैसेजेस ऐप भी, और आपको यहाँ पर फुल प्ले स्टोर देखने को मिलता है। तो आप कोई भी गेम, कोई भी ऐप यहाँ पर आकर सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। और आपका जो डिवाइस होता है वो भी सर्टिफाइड होता है, तो आपको जो है बैंक्स ऐप में कोई प्रॉब्लम नहीं आएंगी। तो ये भी अच्छे तरीके से काम करेंगी, क्योंकि ये जो रोम होता है रूटेड नहीं होता है। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ रूट चेक, वेरीफाई रूट करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रोम जो है वो रूटेड नहीं है, तो आपकी बैंक ऐप्स आसानी से काम यहाँ पर करेंगी and rest of the applications. तो यार अगर आपका डिवाइस फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है तो इस रोम में भी आपको फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाएगी, कोई इशू आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। आप देख सकते हैं, तो फास्ट चार्जिंग में कोई इशू नहीं है। तो बात करें यहाँ पर कैमरा की, तो यहाँ पर कैमरा आपको इतना अच्छा देखने को नहीं मिलता है, पर फिर भी कैमरा होता ज़रूर है। पर आप जो है वो डाउनलोड कर लीजिए, उसे क्या कहते हैं यार, जो होता है गूगल कैमरा। तो अगर आप गूगल कैमरा डाउनलोड कर लेंगे तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी, तो वो काफ़ी अच्छा होता है। पर आप ओपन कैमरा भी यूज़ कर सकते हैं प्ले स्टोर से। तो कैमरे के मामले में थोड़ा सा डाउनग्रेड है यहाँ पर, पर आप गूगल कैमरा अपने सपोर्टेड डिवाइसेस का इंस्टॉल कर सकते हैं। तो बात करें यहाँ पर अपडेट्स की, तो यहाँ पर सेटिंग्स में जाते हैं, सिस्टम में जाते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो है वो अपडेट्स आपको हर महीने देखने को मिलेंगी, डिपेंडिंग ऑन your device. अगर लेटेस्ट डिवाइस है तो हर महीने अपडेट आ जाती है, तो आपको अपडेट मिलती रहेंगी, ऐसा कुछ नहीं है। तो आप देखेंगे यहाँ पर जो मेरा फ़ोन है, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, तो अभी जो है ये लेटेस्ट है, यानी कि एंड्रॉयड 11 पे ही है अभी, पर यहाँ पर जो है फिफ्थ ऑफ सितंबर का सिक्योरिटी पैच लेवल चल रहा है। तो डिपेंडिंग ऑन your device पर अपडेट्स जो है वो रेगुलर आती रहती हैं। मैं आपको रेकमेंड करता हूँ आप OTA द्वारा अपडेट मत कीजिए, आप फुल रोम डाउनलोड करके अपडेट कीजिए, तभी आपको जो है आसानी होगी, क्योंकि कभी-कभार डाउनलोड फेल हो जाती हैं, इंस्टॉल नहीं होती हैं। तो आप फुल रोम डाउनलोड कीजिए एंड ऑरेंज फॉक्स रिकवरी के द्वारा आप इसे फ्लैश कर दीजिए। तो बात करें यहाँ पर फीचर की, यूआई की, लैग की एंड ऑल that, तो ये मी यूआई से काफ़ी डिफरेंट है क्योंकि ये एक स्टॉक एंड्रॉयड है। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको बिल्कुल स्टॉक एंड्रॉयड देखने को मिलता है। अभी भी यहाँ पर एंड्रॉयड 11 ही है, अभी भी जो है वो नहीं आया है एंड्रॉयड 12, आगे जाकर आ जाएगा, पर अभी यहाँ पर जो है एंड्रॉयड 12 नहीं है। आपको काफ़ी अच्छी नेविगेशन बार यहाँ पर देखने को मिलती है जो कि बहुत ही स्मूथ है। पर यहाँ पर आप देखेंगे आपका कंट्रोल सेंटर जो है वो कहाँ गया, तो यहाँ पर आप देखेंगे आपका कंट्रोल सेंटर जो है कुछ इस प्रकार का होता है। आपकी जो वॉल्यूम कंट्रोल है वो इस प्रकार से हैं, तो काफ़ी सिंपल होता है। मी यूआई जैसे फ्लैशी नहीं होता है कि यार आप समझ सकते हैं मैं क्या कह रहा हूँ, पर ये बहुत ही फास्ट एंड फ्लूइड होता है। तो इसमें कस्टमाइजेशन भी आपको थोड़ी बहुत मिल, मिल जाती है। बाकी दोस्तों फीचर आपको सब मिल जाते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप, जो है वो स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, जो आपको फिंगरप्रिंट, फेस अनलॉक, तो ऑल that ये आपको मिल जाता है। ऐसा नहीं है कि आपको वो नहीं मिलता है। तो एडिशन में आपको यहाँ पर मिल जाता है, आप जो है वो वॉलपेपर्स लगा सकते हैं, अच्छे अच्छे डायनामिक वॉलपेपर जो कि गूगल के होते हैं, जो कि देखने में यार बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो कुछ इस प्रकार से तो आप देखेंगे तो आप देखेंगे यार ये काफ़ी जो है वो खूबसूरत होते हैं। तो आप यहाँ पर जो है काफ़ी सारी चेंजेस ला सकते हैं। यहाँ पर ये जो है सारे आइकॉन चेंज कर सकते हैं कैसे आपको चाहिए। तो मेरे को यार ये काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये बिल्कुल भी यार जो है वो मी यूआई जैसा नहीं होता है, स्टॉक एंड्रॉयड जैसा होता है। तो स्टॉक एंड्रॉयड ही है जो कि बहुत ही फास्ट होता है। ये जो है रोम बिल्कुल फास्ट होगा, फास्ट एंड फ्लूइड, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई इशू नहीं। तो बहुत ही स्मूथ आपको एक्सपीरियंस होगा यहाँ पर। तो अब यहाँ पर सवाल आता है कि आप इसे इंस्टॉल कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए आपके डिवाइस का बूट लोडर अनलॉक होना चाहिए और इसमें कस्टम रिकवरी इंस्टॉल्ड होनी चाहिए।
अगर नहीं है तो मैंने इस पे वीडियो बनाई हुई है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपका फ़ोन बिल्कुल भी डैमेज नहीं होगा क्योंकि मैं अच्छे तरीके से वीडियो बनाता हूं, तो आपको कोई इश्यू नहीं आएगा। उसके बाद अगर आपका डिवाइस का ऑलरेडी बूट लोडर अनलॉक है, कस्टम रिकवरी इंस्टॉल्ड है, तो आप सिंपली अपने रोम का जो है वो डाउनलोड, अपने फ़ोन का रोम डाउनलोड कर लीजिए। यहाँ पर आकर जो भी आपने करना है तो यहाँ पर आकर आप इसे फुल रोम डाउनलोड कर लीजिए कुछ इस प्रकार से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर मिल जाता है स्टेबल। तो, तो यहाँ पर आप में देखेंगे मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो आपने सिंपली जो है वो कस्टम रिकवरी में बूट होना है। यहाँ पर volume up and power button को दबाना है। तो मैं यहाँ पे जो है वो फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ अभी। तो अगर ऑरेंज फॉक्स रिकवरी में अगर आपको ये पासवर्ड पूछता है तो आपका पासवर्ड होगा जो आपने फ़ोन में लगाया हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अनलॉकिंग हो रही है। तो आपने सिंपली करना कुछ नहीं है, यहाँ पर आपको थोड़े से स्टेप्स लेने होंगे। पहले तो आपको वाइप करना होगा आपका सिस्टम। यहाँ पर आकर जो है वो डेल्विक डेटा को जो है वो इंटरनल स्टोरेज नहीं, सिर्फ जो है वो डेल्विक एंड डेटा को यहाँ पर स्वाइप करना होगा, यानी कि वाइप करना होगा। उसके बाद आपने जहाँ पर भी रोम रखा हुआ है डाउनलोड, इसे जो है वो फ्लैश करना होगा यहाँ पर आकर। उसके बाद दोस्तों सिंपली आपने एक बार जो है वो यहाँ पर आकर जो है वो येस लिखना होगा अपडेट होने के बाद, क्योंकि फॉर्मेट डेटा इंपॉर्टेंट होता है फर्स्ट टाइम, क्योंकि यार प्रॉब्लम आ जाती है, आपका फ़ोन बूट नहीं होगा। तो इस प्रकार से आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। मैं नहीं करने वाला, मैंने ऑलरेडी काफ़ी वीडियो बनाई हुई हैं। तो ये था pixel Experience का ऑल इन वन एक छोटा सा डेमोन्स्ट्रेशन आपके लिए, problems, how to install bugs, supported devices and all that. तो होपफुली आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो यार आज के लिए बस इतना ही।